हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों मेरा नाम है रोहित राजौरिया और एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel EPF and ESIC expert में। दोस्तों आज हम बात करेंगे, अगर आप एक PF के एम्प्लॉयज़ हैं और आप अभी कंपनी में कंटिन्यू वर्क कर रहे हैं और ऐसे में दोस्तों क्या है कि आपको पैसे की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। दोस्तों अभी आने वाले समय में दिवाली आ रही है और ऐसे में बहुत से हमारे एम्प्लॉयज़ को पैसे की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहेगी। तो दोस्तों अगर आप एक PF एम्प्लॉयज़ हैं और आपका PF कंपनी के अंदर कट रहा है तो दोस्तों आज आपको मैं बताऊंगा कि आप कंपनी में काम करते करते आप कैसे अपना Advance पैसा निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वही आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि कैसे आप अपना Advance पैसा निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए दोस्तों मैं लेके चलता हूं आपको डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और वहां मैं आपको बताऊंगा एकदम सिंपल वे में। जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे होंगे तो उन्हें गारंटी देता हूं कि वो अपने से खुद स्वयं अपना PF का Advance क्लेम फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों अभी हम आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और दोस्तों यहाँ पर गूगल में हमें सर्च करना है मेंबर होम। जैसे आप मेंबर होम सर्च करेंगे आपको पहली ही लिंक को क्लिक करना है। जैसे आप मेंबर होम की साइट को क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर मेंबर होम की official site खुल चुकी है और हमें देखने को मिल रही है। तो दोस्तों इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से जाकर आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम डालते हैं अपना यूएन नंबर, उसके बाद हम पासवर्ड फिल करेंगे, उसके बाद कैप्चा फिल करेंगे। कैप्चा फिल करने के बाद दोस्तों हम साइन इन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर लेटर कर देना है। दोस्तों जैसे ही हमने अपना यूएन नंबर पासवर्ड डाला तो हमारा जो यूएन है वो लॉगिन हो चुका है। अब दोस्तों हमें यहाँ पर अपना Advance पैसा निकालना है क्योंकि अभी हम कंपनी में काम कर रहे हैं। तो दोस्तों हमें जाना होगा यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज में। दोस्तों जैसे ही आप ऑनलाइन सर्विसेज में क्लिक करोगे तो आपको पहला ही ऑप्शन देखने को मिल रहा है क्लेम फॉर्म 31, 90, 10C और 10D, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछ रहा है आपका बैंक अकाउंट नंबर। दोस्तों आपका जो भी बैंक अकाउंट नंबर है, जो भी आपका केवाईसी हुआ है यूएन से, वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर डालना है। दोस्तों हमने बैंक का अकाउंट नंबर डाल लिया है, उसके बाद हम वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर यस कर देना है। यस करने के बाद दोस्तों आपको प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपसे पूछ रहा है I want to apply for, तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है और आपको, क्योंकि देखिए अभी आपके पास एक ही ऑप्शन आ रहा है PF advance form 31, क्योंकि आप अभी कंपनी में कंटिन्यू वर्क कर रहे हैं तो आपको इसको सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे तो आपसे पूछ रहा है सिलेक्ट सर्विस। सिलेक्ट सर्विस करने के बाद देखिए दोस्तों हमें यहाँ पर कंपनी सिलेक्ट करनी है जिस कंपनी से आप Advance पैसा निकालना चाहते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे कोई भी एक कंपनी, उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि आपको किसके लिए, किस पर्पस के लिए पैसा चाहिए। तो देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, आप सीधे इलनेस का ऑप्शन क्लिक कर दें। दोस्तों मैंने देखा है बहुत से लोग power cut, purchase of handicap ये कर सकते हैं, लेकिन देखिए हमें पैसा जल्दी निकालना है। बहुत से लोगों के पास यहाँ पर एक ऑप्शन आता है आउटब्रेक ऑफ पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन, लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमने दो बार कोविड नाइन्टीन के थ्रू पैसा निकाल लिया है, तो अब हमें इलनेस का ऑप्शन ही सेट करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप इलनेस का जो ऑप्शन है उसे सिलेक्ट कर लें। उसके बाद यहाँ पर आप अमाउंट डाल दें, आपको कितना अमाउंट चाहिए। दोस्तों हमने अमाउंट डाल दिया है। उसके बाद हम यहाँ पर अपना एड्रेस डालेंगे, जो भी हमारा एड्रेस है। दोस्तों हमने क्या है यहाँ पर अपना एड्रेस डाल दिया है, जो भी आपका एड्रेस है वो आप यहाँ पर डाल दें। उसके बाद आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, सिटी सेलेक्ट करना है, उसके बाद दोबारा सिटी का नाम लिखना है, फिर आपको पिन कोड डालना है जिस भी शहर में आप रहते हैं, जहाँ भी आप रहते हैं। उसके बाद आपसे पूछ रहा है अपलोड स्कैन कॉपी चेक या पासबुक। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या है, अपनी जो बैंक की पासबुक है उसकी फ़ोटो खींचकर आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपल फ़ोटो खींच के अपलोड करनी है और साइज़ का विशेष आप ध्यान रखें, यहाँ पर आपको एकदम क्लियर फ़ोटो खींचकर अपलोड करनी है और साइज़ है जो कि 100 के बी से 500 के बी के बीच में होना चाहिए। तो ये हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे अपनी पासबुक, जो भी आपकी पासबुक है। उसके बाद देखिए दोस्तों आपको लेफ्ट साइड में एक चेकबॉक्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इसको आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमें एक ऑप्शन देखने को मिलता है गेट आधार ओटीपी, इस पर हमें दोबारा से क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो ओटीपी है वो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर चला जाएगा, यानी कि आधार में जो मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। दोस्तों हमारे पास जो ओटीपी गया था वो हमने यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद हम valid OTP and submit claim form पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों हमें यहाँ पर दिखा रहा है कि ओटीपी हैज़ वेरीफाइड और हमारा जो फॉर्म है वो सबमिटेड हो चुका है। दोस्तों आप इसकी रिसीविंग भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो, अगर नहीं चाहिए तो कोई इशू नहीं है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना ऑनलाइन क्लेम फॉर्म भर सकते हैं घर बैठे और आप अपना ऑनलाइन पैसा निकाल सकते हैं अगर आप अपनी कंपनी में काम कर रहे हैं तब भी, क्योंकि इसे हम बोलते हैं एडवांस पैसा। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो वाकई में अच्छा लगा है तो प्लीज़ यार अपने सभी भाइयों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही आपके लिए हेल्पफुल वीडियो लेकर आते रहेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।